हलो बच्चों आज का हमारा प्रस्ण है पराक्सी डाई सल्फूरिक अमल में सल्फर की आक्सीकंड संख्या ग्याद करो ठीक है तो हम लोग सबसे पहले पराक्सी डाई सल्फूरिक अमल का सूतर लिखते हैं जो की ये होगा आपका H2O8 ठीक है और इसे हम लोग मारसल अमल भी कहते हैं ठीक है तो ये एक नाम ये भी हो जाएगा कि पराक्सिडाय सल्फूरिक अमल को मारसल अमल भी कहा जाता है अब इसके बाद में यहां पर सामानित है अगर सल्फर की आकसिकंड संख्या निकालेंगे तो वो आएगी प्लस 6 सेerson जादा क्योंकि सल्फर की आकसिकंड संख्या सामानिय रूपस अगर देखा जाये तो प्लस 4 होती है यआ प्लस 6 होती है कहने के मतलब है सल्फर की आकसि ज्यादा नहीं होती है और यहाँ पर अगर ऐसे निकालेंगे तो च्छे से ज़्यादा यह की गलत होगी तो हम यहाँ पर इसकी बात कर लेते हैं कि आखिर में ऐसा है क्यों तो यह जो पराक्सिडाइ सेल्फियूरी कमल है इसकी सनचना बनती है तो आपको सनचना बनानी है SO3 single bond O single bond O single bond SO3H ठीक है बतलब यह जो आपका S2O8 है इसको तोड़ के लिख दिया गया अब तोड़ के जब लिखा जाएगा तो यह इस प्रकार से लिखा जाएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं यह आपका पराक्सी बंद है ठीक है इसको बोलते हैं तो यह दो आक्सीजन जो है ना इनकी आक्सीकन संख्या हो जाएगी माइनस 1 और यह आपके जो 6 आक्सीजन है तीन ये वाले और तीन ये इनकी आक्सीकन संख्या हो जाएगी माइनस 2 और हाइडोजन के आक्सीकन संख्या होती प्लस 1 और सल्फर की आपको आक्सिकंड संख्या निकालनी है जो खेमाल लेंगे X ठीक है तो आपको सल्फर की आक्सिकंड संख्या अब निकाल लेना है तो हम क्या करेंगे यहां पर दो हाइडोजन है तो हाइडोजन की आक्सिकंड संख्या रखेंगे पलस 1 तो 2 का प्लस 1 से गुड़ा करेंगे सलफर की Oxygen संख्या x मानेंगे तो 2 है आपके सलफ़र तो यह हो जाएगी 2x थिक है इसके बाद में 3 यह और 3 यह 6 आपके Oxygen है सामान इनकी Oxygen संख्या रखेंगे Minus 2 6 का Minus 2 से गुड़ा करेंगे और इसके बाद में 2 आपके oxygen है पराक्सी तो इनकी oxygen संख्या रखेंगे minus 1 ठीक है तो 2 का गुड़ा करेंगे minus 1 से और इसके बाद में equal to 0 कर देंगे अब इसके बाद में हल कर लेंगे तो 2 plus 2x minus 12 minus 2 बराबर 0 और ये plus का 2 ये minus का 2 कड़ जाएगा और हम यहाँ पर लिख सकते हैं बाद में 2x बराबर प्लस का बारा या x बराबर लिख सकते हैं 12 बटे 2 यानि की plus 6 इस तरीके से हम यहाँ पर sulfur की oxygen संख्या निकाल लेंगे जो कियागी आपकी plus 6 तो ये आपका एक अपवादित उदाहरण था क्योंकि यहाँ पर सामानेते अगर निकालेंगे तो वो 6 से जाद आएगी तो plus 6 oxidation number आपकी आपकी सही आक्सिकन संख्या है तो आपको ये आप सन्रचना याद रखनी है क्योंकि यहाँ पर इस सन्रचना से सब कुछ किलियर हो जाएगा और इस पूरी सन्रचना में दो आपके पराक्सिया अक्सिजन है और 6 सामाने अक्सिजन है तो 6 जो आपके सामाने अक्सिजन है उनके माइनस 2 रखनी है और 2 जो आपके पराक्सिया अक्सिजन है इनके माइनस 1 रखनी है सलफर के एक समान लेनी है हाइडोजन की प्लस वन रखनी है इसके बाद में कल्कुलेशन कर लेना है तो आपकी आसानी से आक्सिकन संख्या आ जाएगी प्लस शिक्स जो कि आपका एक इंपॉर्टेंट कुश्चन बनेगा और अक्सर पुछे जाते रहते हैं जो एक्सेप्सनल केस होते हैं आक्सिडेसन नंबर के जादतर वही पूछे जाते हैं क्योंकि उन ही कुश्चन में कुछ दाम होता है तो ये एक अपवादत उधारण है इसमें आप आसानी से समझ सकते हैं कि प्लस शिक्स अक्सिडेसन नंबर कैसे निकली H2 S2O8 में H2 S2O8 में Sulfur की आक्सिकण संख्या आएगी प्लस 6 ठीक है बच्चों वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद